Narrative. Dear students, मुझे आपसे इस मॉड्यूल में नैरेटिव्स यानी स्टोरी टेलिंग के बारे में आपसे बात करनी है। Oral narratives are stories are an uninterrupted stream of language uh, modified by speaker or capture and hold the listener's interest. तो स्टोरी टेलिंग वो कंपिटेंसी है जिसमें स्टोरी स्पीकर जो है वो अनइंटरप्टेड लैंग्वेज इस्तेमाल करते हुए वो लिसनर्स की इंटरेस्ट को कैप्चर करता है और वो अपनी स्टोरी उनको सुनाता है। So unlike conversation, the narrators maintains a social monologue throughout. तो चूंकि इसमें डायलॉग नहीं होता, मोनोलॉग होता है और वो वन वे कम्युनिकेशन होती है और producing language relevant to the overall narrative while presupposing the information needed by the listener. तो वो पहले से फ़र्ज़ कर लेता है, प्रेज्यूम कर लेता है कि कौन सी इंफॉर्मेशन और इंटरेस्ट और लैंग्वेज और वो लिसनर्स के लिए रिक्वायर्ड है, किस चीज़ की उनको ज़रूरत है। Narratives includes self generated stories, खुद से बनाई हुई कहानियाँ, telling of familiar tales, retelling of books, movies और टेलीविज़न शोज़, और add recounting of personal experiences यानी पर्सनल एक्सपीरियंसेस को डिस्क्राइब करना, और conversation and narrative share a sense of purpose and relevant information. तो नैरेटिव्स में जो इंफॉर्मेशन है वो फराहम की जाती है लिसनर को और उसकी ज़रूरत के मुताबिक। So ways in which preschoolers develop their narrative skills, तो दर्ज ज़ैल तरीके हैं जो स्कूलर्स प्री स्कूलर्स इसमें उनमें लैंग्वेज डेवलप करने के लिए उनमें यूज़ किए जाते हैं। Sequence events, preschoolers learn to to create sequence of events in a logical order. तो स्टोरी टेलिंग में वाक़यात का तसलसल और सीक्वेंस ऑफ इवेंट जो है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है और ये क्रोनोलॉजिकल भी हो सकता है या कुछ और जुज़ियात के हवाले से भी हो सकता है। ये स्टोरी को अंडरस्टैंड करने के लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है और have a beginning, middle और end. So they also learn some temporal words.
जिनका यानी वक्त के साथ ताल्लुक होता है, such as first, then and finally, to help organize the their stories, यानी उन स्टोरीज़ को ऑर्गेनाइज करने के लिए ये भी उनमें ज़रूरी है। सो यूज़ डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज, जो नरेटर होता है वो डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज यूज़ करता है to add details and richness to their stories. They may use adjectives to describe characters or settings. तो एडजेक्टिव वर्ड्स वो यूज़ करते हैं। और फिर use of sensory language to describe how this things look, sounds, feel or smell. तो जो सेंसरी लैंग्वेज है वो भी स्टोरी टेलिंग में, नरेशन में ज़रूरी होती है। फिर डेवलप कैरेक्टर्स, जब भी आप कोई कहानी या स्टोरी डेवलप करें तो ये कैरेक्टर्स के बगैर कभी भी मुकम्मल नहीं हो सकती। और इसमें हर तरह के कैरेक्टर्स होते हैं, इसमें अच्छाई वाले कैरेक्टर भी होते हैं, बुराई वाले कैरेक्टर्स भी होते हैं। और स्टोरीज़ में जो राइट ऑफ कैरेक्टर्स है, यानी कैरेक्टर्स की जो लड़ाई होती है, यानी एक उसमें वो भी उसमें शो किया जाता है। Preschoolers develop characters in stories, giving them personalities, motivations and emotions. उनको मोटिवेट करते हैं, उनको पर्सनैलिटीज़ की शक्ल देते हैं और उनके इमोशंस की बात करते हैं। So they may also give characters dialogue such as direct speech to show what the characters are saying. तो इसमें डायलॉग भी हो सकता है और जब वो उसमें कोई तासुर पैदा करना चाहें या किसी जगह कोई डिस्कशन करने की ज़रूरत हो। और फिर स्टोरी रीटेलिंग, तो नरेटर्स जो हैं वो अपनी स्टोरी नरेशन के जो स्किल्स हैं उनको बढ़ाने के लिए वो retells the stories they have heard or read using their own words and adding their own details. तो ये उनकी मदद करती है चीज़ों को अंडरस्टैंड करने में और structure the elements of the stories और बिल्ड देयर Narrative स्किल्स। तो ये नहीं, इससे उनके Narrative स्किल्स भी बिल्ड होते हैं। यूजिंग इमेजिनेशन, नरेशन में, स्टोरीज़ में, नॉवल, अफसाना, ये सारी इसकी टाइप्स हैं। तो इमेजिनेशन के बगैर आप, चूँकि इसमें मुख्तलिफ सीन्स क्रिएट किए जाते हैं और वो जो सीन्स हैं वो इमेजिनेशन के बगैर मुमकिन नहीं है। तो preschooler use the imagination to create their own stories, drawing on their own experiences and interest. So they may create stories about their daily life.
और make up of stories about the imaginary worlds, world and characters. तो ये मे बी रियलिटीज़ पर भी मबनी हो सकती हैं या सुपरनेचुरल भी हो सकती हैं। तो जैसा एनवायरनमेंट होगा या जैसे लिसनर्स होंगे उनकी नीड के मुताबिक वो नैरेटिव्स डेवलप करते हैं। अब इसके लिए हम फ्लो चार्ट एक है कि स्टोरी के पार्ट्स क्या हो सकते हैं। तो हर स्टोरी के तीन पार्ट्स हो सकते हैं। आ, उसका इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन में व्हाट, वाई एंड हाउ ये डिस्क्राइब किया जाता है, यानी what is the story about, ठीक है, और what are the characters characters and how they are interacting, how they they interact and how they talk interact to each other. और बॉडी ऑफ वर्क, तो बॉडी ऑफ वर्क जो है वो उसमें स्टोरी में क्या चीज़ है, यानी वो किस कॉन्टेक्स्ट में है, किस तरह के उसका थीम है, क्या टॉपिक्स हैं उसके, और फिर उसका एक एंड। तो यानी जो एंड है वो भी इसमें एक दिखाया जाता है एंड मुख्तलिफ़ कैरेक्टर्स को, उनको आपस में उनका इंटरेक्शन या राइट्स है या अच्छाई या बुराई के जो कैरेक्टर्स हैं उनकी आपस में एक तरह से जंग जारी होती है, और इन द एंड फिर जो अच्छाई वाले कैरेक्टर हैं वो सक्सेसफुल होते हैं। और इस तरह स्टोरी एक हैप्पी एंडिंग के साथ एंड होती है। लेकिन कुछ स्टोरीज़ जो होती हैं वो अलमिया भी होती हैं और उनमें उनका एंड जो है वो गमनाक भी हो सकता है। अब द राइटिंग प्रोसेस इसका क्या है स्टोरीज़ का, तो सबसे पहले प्री राइटिंग स्टेज है। इसमें जो राइटर है थिंक करता है, सोचता है उसके प्लाट के बारे में, उसके करेक्टर्स के बारे में, उसकी लैंग्वेज के बारे में, सब चीज़ों के बारे में सोचता है। फिर ड्राफ्टिंग, फिर वो आ, कहानी का यानी स्टोरी का इब्तदाई खाका बनाता है, ड्राफ्ट बनाता है, और उसमें जो करेक्टर्स और प्लाट्स को आपस में वो लिंक करता है, जोड़ता है, और लैंग्वेज की डिफरेंट चीज़ें जो यूज़ करते हुए और उसको कनेक्ट करता है, और फिर उस ड्राफ्ट को रिवाइज़ करता है। और रिवाइज़ करने के बाद फिर उसमें एडिटिंग का मरहला आता है। तो एडिटिंग में जो है, जो उसमें ज़ायद चीज़ें होती हैं या जहाँ कुछ कमी रह जाए उसमें कुछ ऐड करना, तो ये एडिटिंग का मरहला हो जाता है। और फिर फाइनल जो उसका पब्लिशिंग या आप कह लें कि स्टोरी की कंप्लीशन का मामला है, पब्लिशिंग का मरहला है, ये जब एक राइटर एक स्टोरी कंप्लीट कर लेता है तो इस मरहले पर वो फिर पब्लिशिंग का, और फिर ये कम्युनिकेशन के लिए ज़रूरी है, और जो आम लोगों के लिए, जो अपने क़ारीन के लिए।
के फ़ायदे की चीज़ है, वो पब्लिशिंग ही है और पब्लिशिंग के ज़रिए ही लोगों तक स्टोरीज़ पहुंचती हैं।